दोस्तों, अगर आप भी अपनी जिंदगी में कई ऐसे नकारात्मक शक्तियों के कारण परेशान हैं या फिर आपके घर में बहुत ज़्यादा परेशानी आ रही है, आपको ऐसा लगता है कि किसी ने हम पर तंत्र मंत्र या काला जादू का प्रयोग किया है, तो आप इस वीडियो को देखने के बाद खुद इस संकट से निकल सकते हैं। दोस्तों, कई बार लोग अपने ही लोगों की तरक्की से जलने लगते हैं। उनकी यह जलन सिर्फ इसलिए होती है कि वो तरक्की क्यों कर रहा है। उसे परेशान और तबाह करने के लिए कई बार ऐसे लोग तंत्र मंत्र, काला जादू करते हैं। लेकिन हमारे वैदिक और तांत्रिक विधान में ऐसे उपाय भी बताया गया है जिससे नकारात्मक तंत्र को काटा जा सके। सनातन धर्म में शुरू से ही ऐसे अद्भुत उपायों को बताया जाता रहा है, लेकिन लोग इसको महत्व नहीं देते हैं। दोस्तों, हमारे ग्रंथ में ऐसे कई सारे उपायों को सहेज कर रखा गया है। हिंदू धार्मिक पुस्तकों में ऐसी कोई बीमारी, टोना टोटका, जादू मंत्र या काला जादू के सहज उपाय बताए गए हैं। इसलिए ही सनातन धर्म को विज्ञान के अनुरूप माना गया है और आज उन्हीं नियम को बताने वाले हैं जो युगों से चली आ रही हैं। दोस्तों, जंगल में पाए जाने वाला ये पौधा जिसे पारस पीपल कहा गया है, बताया जाता है कि अगर आप किसी भी तरह के टोने टोटके या काला जादू संकट से घिरे हुए हैं तो उससे छुटकारा पाने के लिए पारस पीपल बहुत ही उपयोगी है। यह एक जंगली पौधा होता है जो पीपल के पौधे से बिल्कुल भिन्न होता है, लेकिन इसमें कई ऐसी शक्तियां जिनको जागृत कर उपयोग में लाया जाता है, जिसका उपयोग कर काला जादू जैसे घातक प्रहार से बचा जा सकता है। अगर आपके घर का कोई व्यक्ति टोने टोटके या ऐसे ही काफी समय से बीमारी से परेशान है तो उस आदमी को पारस पीपल के पत्ते में ओम हम हनुमत नमः लिखकर पत्तों को बीमार व्यक्ति के हाथ में धराकर भगवान से बीमारी से मुक्ति पाने की प्रार्थना करें। इसके बाद बीमार व्यक्ति के हाथ से उन पत्तों को पानी में प्रवाहित करवा दें। ऐसा करने से अवश्य ही लाभ होगी और बीमारी व्यक्ति को आराम मिलेगी। पारस पीपल के पौधे की एक और लाभ बताऊंगा और इस उपाय से आप आर्थिक संकटों से छुटकारा पा सकते हैं। इसे ध्यान से सुने। अगर आप आर्थिक तंगी से छुटकारा पाने और काफी समय से आर्थिक तंगी झेल रहे हैं तो आप पारस पीपल का एक सरल सा उपाय जरूर करें। इसके करने के लिए एक सौ आठ पत्ते पारस पीपल की घर लेकर आएं। इन पत्तों में भगवान विष्णु का कोई भी मंत्र लिखें। इसके पश्चात इन सभी पत्तों को लेकर आर्थिक संकट से मुक्ति पाने भगवान से प्रार्थना करें। इसके पश्चात इन पत्तों को जल में प्रवाहित कर दें। अवश्य ही आपको आर्थिक संकट से मुक्ति मिलेगी।